हेलो चुरेंट तो बेटा आज हम लोग स्टार्ट करेंगे अल्जेबरा का मोश इंपॉर्टन चेप्टर जो सीधा कनेक्टिड रहता है प्रोबैबिलिटी चेप्टर से जिसका नाम है पर्मूटेशन और कॉमिनेशन पी एंड सी जिसके आज हम पैरी क्लास लेंगे और एक नम बेसिक पढ़ेंगे ठीक है तो जल्दी से बेटा एक लाइव आ जाएंगे सब बच्चे और स्टार्ट अपन लोग करने वाले हैं ठीक है चले चैट को मैं थोड़ी ज़र के लिए बंद करना पसंद करूँगा चल लिए पी एंसी पी एंसी में पी का मतलब होता है पर्मूटेशन कुछ ज़दा ही मोटा है यह तो पर्मूटेशन बी का मतलब क्या है पर्मूटेशन और सी का मतलब होता है कॉम्बिनेशन पर्मूटेशन का मतलब है अर्रेंजमेंट और अर्रेंजमेंट दो परकार की होती है चीजों को जब आप row में अरेंज करते हैं या चीजों को जब आप circular अरेंज करते हैं जब चीजों को आप row में अरेंज करते हैं row wise तो उसको row wise arrangement कहते हैं जिसको हम linear arrangement भी कहते हैं और चीजों को जब हम circle में अरेंज करते हैं logo को या चीजों को तो उस arrangement को हम बोलते हैं, circular arrangement. Combination में आप सीखेंगे कि चीजों को select कैसे करते हैं, combinations कैसे बनते हैं. Selection, when you select the things, है ना, जब चीजों को आप select करते हैं, selection, जिसे एक class में 20 बच्चे हैं, मुझे दो बच्चों को select करना है, तो कितने तरीके से कर सकता हूँ, कितने combination बनेंगे दो-दो के, यह हम सीखेंगे किस में, selection में, combination में, तो पहले क्या बनना चाहिए, पहले combination ही बनना चाहिए, क्योंकि चीजों को पहले select किया जाता है, उसके बाद ही arrange किया जाता है, भाई, अगर मुझे 20 लोगों में से 4 लोगों को लाइन में खड़ा गरना है, तो पहले तो मैं स्लेक्टि करूंगा लोगों को क्या अपने आप अपने आप आपी अरेंज हो जाएंगे, तो भाई, सेलेक्शन करना पड़ेगा पर ले, उसके बादी तो और रिग्मेंट होगी, तो फस्सक्राइब करना प्रॉट क स्लेक्ट लूट्या को यह स्ग्रेथ recommend? प्रॉट के लिए न सेरेंफर अप मुझेशन भाइब विड्मेंट आप आप लोगों ₌, मुझे 260 poemble, लोगों 4 टो 5 लोगों साइन अंप 450 मॉझे And it works only for whole numbers, चीजों को अरेंज करना है काम आता है, जैसे मालो मैंने बोला 3 factorial, तो 3 factorial का मतलब है 3 into 2 into 1, इसका अंसर आ गया 6, कितना आ गया 6, इसका मतलब है कि अगर 3 different चीजे हैं मालो मेरे पास ABC, ये 6 क्या represent कर रहा है ये मैं बताना चाहता हूँ, इसका मतलब है कि अगर 3 different वो 6 तरीके से हो सकती है, कैसे कैसे, ABC, ACB, BAC, BCA, CAB, CBA, 6 arrangements, इसलिए 3 factorial 6 होता है, इसलिए 3 factorial क्या होता है, 6 4 factorial, 24 होगा, 4, 3, 2, 1, 5 factorial, 5, 4, 3, 2, 1, 120 होगा, 6 factorial, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 720 होगा, 7 factorial, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4 होगा, 8 factorial, 8 से लेके 1 तक का 40, 320 होगा, 9 factorial, 3, 6, 2, 2, 8, 8, 0 होगा, 10 factorial, 3, 6, 2, 8, 8, 0 होगा, 2 factorial, 2 होगा, 1 factorial, 1 होगा, और 0 factorial भी 1 होता है, 0 factorial 1 होता है, इस बात का मतलब है कि 0, चीजों को जब हम arrange करेंगे, तब भी एक तरीका होगा, जब सारी चीजों को arrange नहीं करेंगे, 0 चीजों को arrange करेंगे, तब उसका भी एक तरीका होगा, जब हम सारी चीजों को arrange नहीं करेंगे, that's why 0 factorial is 1, तो हमें 10 factorial तक याद रहने चाहिए, अच्छी बात होती है, 10 factorial तक हम लोगों को याद रहने चाहिए, अच्छी बात होती है, तो भाई, और 5 factorial से end में 0 भी आनी स्टार्ट हो जाती है, देखो दिहान से, at the end of 5 factorial, you will see 0, और after that 0 आती ही आती है, 5 factorial के end में 0 आनी स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि अपने आप में question end में आने लायक और आच्छुका question है, कि किसी factorial के end में कितनी 0 होती है, अगर कोई बोलता है, 50 factorial, तो 50 factorial के end में कितनी 0 होंगी, यह वो आप से पूछेगा, ठीक है न, 5 factorial से 0 आनी स्टार्ट हो जाती है, 100 factorial के end में कितनी 0 होंगी, 200 factorial के end में कितनी 0 होंगी, 70 factorial के end में कितनी 0 होंगी, ऐसा question पूछ सकता है, ठीक है न, तो ये factorial का मतलब होता है कि अगर 3 factorial की बात मैंने बताई 6 आ रहा है तो इसका मतलब है कि 3 different चीज़ों को arrange करने के 6 तरीके होंगे 7 factorial का मतलब 5040 है तो इसका मतलब है कि 7 different चीज़ों को arrange करने के तरीके 5040 होंगे 2 different चीज़ों को अगर आप arrange कर रहे हो A और B को, तो इनको और रेंज करने के दो ही तरीके होगे, एक A भी होगा और एक B होगा, समझ रहे हैं बात हूँ? अगर आपको कही रोकना है फैक्टोरियल को, किसी पॉइंड पर जाके तो आप रोक सकते हो, 10 इन्टु, 9 इन्टु, 8 फैक्टोरियलках जैसे मालोब ने बोला 20 factorial upon me 18 factorial को solve करना है तो आप इस 20 factorial को लिख सकते हो 20 into 19 into 18 factorial यह cut गया 380 आगया कितना आगया 380 तो 380 इस cancer हो जाएगा तो किसी factorial को अगर आप stop करना चाहते हो कर सकते हो तो एक में page को पीछे लेके जाता हूं n factorial लिख जाता हूं तुमारे लिए n factorial n factorial क्या होगा n-1 n-2 n-3 4 into 3 into 2 into 1 4 into 3 into 2 into 1 ठीक है न वो तो obvious सी बात है बन तक जाएगा तो 4 से पहले 5 भी आएगा तो भाई कोई भी factor लो बन तक तो जाए गई भाई ठीक है बन तक तो वो जाए गई clarity आ रही है feeling आ रही है क्योंकि chat तो मैंने off कर रखी है कोई बात में भी chat on कर देंगे लंबी class लेने का मन है आजे यार ठीक है सोच रहों कल तक permutation combination ही खतम करा दूँ उसके आराम जिसको लग रहा है कि वो कर सकता है जिसको नहीं कर रहा है recording होगी आराम से देख लेगा तक मैक्सिमम आपको लेकर चला जाओं को ठीक है ना हाँ पर वैल्टी स्ट दोनों करा दूँ सेट हो गया रिलेशन हो गया पी एंसी के बाद सीधा बाइनोमियल कराऊंगा बहले और प्रवैबिलेटी और स्टैट्स भी खतम हो जाए जन्वरी के एंड तक तो भाई यह मत जो काम मैं उडГा ना अगया ना थे और एमघॉन अगया कि जूए ट्रोवेडवाटि इन धर गया कि जाता पिए अगया तब फोग ऐने मेरे साथ तुम भी लगए मेरे साथ तो भाई बहृत आगे तक नोगल जाएं फिर फरवरी मार्च होगा हमारे पाद खूब महिनत करनेगा ठीक ना हाँ चलिए अब मैं आपको नो फेक्टोरियल को दूसरा रूप दिखाना चाहता हूँ I want to show you the दूसरा रूप of what जैसे 10 फेक्टोरियल है फेक्टोरियल का दूसरा रूप फेक्टोरियल में 10 फेक्टोरियल है तो कितरे 法णा ही ऊब्यस सी बात है दस होगे देखो दियान से होगे 10 फेक्टोरियल अगर लिखा हुआ है तो क्या मतलब यह 12 तक Q 2 मतलब होते है अ इस और आदे ओड होंगे, 9, 7, 5, 3, 1, बड़े simple सी बात है, अगर आपको किसी का factorial देख रहे हो, और वो factorial even का factorial है, तो आदे even आदे ओड होंगे, ठीके न, अब ये even ओड क्यों बोल रहा हूं है, क्योंकि even numbers मैं जानना चाहता हूं कितने होंगे, that is important, जिसे 2n का factorial है, 2n का factorial कितना ह होगा, 2n, 2n-1, 2n-2, यह हमारा 2n का factorial है, ठीक है जी, क्या है, 2n का factorial, अब इसमें कितने number multiply हो रहे होंगे, natural number सोचे, इसमें n number, sorry, 2n natural number multiply हो रहे होंगे, पहले 2n natural numbers multiply हो रहे होंगे, जिसमें आदे even होंगे, आदे odd होंगे, even कितने होंगे, n, क्योंकि एक से लेके 2n तक natural numbers हैं, तो आदे even होंगे, obviously बात है, n even होंगे, n odd होंगे, even कौन से होंगे, 2n, उनको लग कर रहा हूं, 2n-2, कुछ बताना है actually, मुझे, बता रहा हूं, कैसे बन रहा है, तो मैंने even कौलक कर लिया, चचा, और odd कौलक कर लिया, मेरे भाया, यह भी n है, और चचा, यह भी n है, अब यो even numbers है, उन सम में से 2 common आजाएगा, यहां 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 से 2 common तो कितना हो जाएगा 2 की पावर n, 2n नहीं होंगे, 2 अगर add होरे होते हैं, n bar, तो 2n होते हैं, 2 multiply होरे हैं n bar, तो 2 की पावर n हो गया, चचा है यहां क्या बच्चा, n, n-1, n-2, 2 into 1, और यह as it is, इसका तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि और नम्बर से मैं क्या ही common ल जिहां से देखेंगे, 2 की पावर n, इंटू, यह क्या चीज़ हो गई, n factorial हो गया, तो यह 2n का factorial आपके सामने आगया, क्या आगया, 2n का factorial, तो यहां रखिए 2n का factorial टिप्स पे याद होना चाहिए, और याद नहीं करना है, ऐसे रट्टा नहीं मारना, आपको वैसे सिखा देता हूँ, आप किसी भी factorial के अंदर ना, इतना पता लगा लिया करो, even number कितने है, उसको 2 की पावर में चड़ा दिया करो, और उतने काई factorial लिग दिया करो, और जितने भी और नमबर है, उनको यहां लिग दिया करो, देखो कितना simple है, हमें रट्टा मारना ही नहीं, प्रो You just need to know कि कितने even होंगे, even होंगे 50, तो 2 की पावर में लिख दे 50, और 50 का factorial साथ में चिपका दे, और into में सारे odd number, odd number कितने होंगे, 99, 97, 95, 10 into, अब आप सोच रहोगे सर आप सिरफ even number गई factorial ले रहे हो, अरे चचा, आप 51 का factorial ले ले लेते हैं, जले, अब 51 factorial में, एक से लेके 51 तक natural number होंगे, तुझे सिरफ even natural number ढूणने है, तो एक से लेके 51 तक natural number even कितने होंगे, 26, अब आप सोच रहोगे, अनूसर आपने कैसे फटाक से बता लगा लिया, 26, तो भाई, बड़ी सिंपल सी बात है, even के case में आदा आदा कर देते हैं, और के case में उ तो क्या आजेगा 2 की power? 26, इंटु 26 का factorial, और इंटु में सारे के सारे, और natural numbers, 51, 49, 47, 1. सुमझ रहें कि नहीं? सुपोज मैंने बोला 43 का factorial है, I want to write it in this form, अब हम ऐसे write क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इसके पर question बन जाते हैं, और binomial theorem जो मैं आपको कराऊं, और next chapter, उसमें भी आपको clear पर चलेगा कि ये कितना important है, 43 के इंटर कितने even national number होंगे, 22 क्योंकि 43 plus 1, 44 हो गया 44 बटे 2, 22, 22 की पावर 22, 22 का factorial, इंटर में सारे odd numbers, 43, 41 से लेके कहां तक 3 into 1, अब मैं इसको जैसे मैंने end वाला even के लिए generalize किया था, इसी तरह से मैं odd वाला भी generalize करता हूं, लेकिन आपको ऐसे रटना नहीं है, आपको बस even number खोजने हैं, ऐसे समयने हैं, अब जैसे ये है ये एक odd number का मैंने factorial लिया है, और नमबर का factorial लिया है, अब अगर मैं इसको रूप देना चाहता हूं, तो भाई क्या करेंगे, इसके अंदर कितने होंगे, थोड़ा सा, मैंने गलत बता दिया, mistake होगी, it's my mistake, या minus करना था, प्लस करने के बाद तो बेटा, और number साते, even number ढू माइनस वन करके आता है, बता, even number न, क्या कर रहे हों तुम ए, प्लस वन करके टू से डिवाइड करके तो, odd number पता चलते है, माइनस वन करके टू से डिवाइड करके ही, आपके even number बता चलते है, 51 में से गटाना है, minus के, एक करना है, तो 50 पच्चिस आएगा या पर, 43 में से गटाएंगे 42, 21 आएगा यहाँ पर, 2N ब्लस 1 में से गटाएंगे 2N बटेटू N आएगा, तो 2 की पावर है, इंटू N का, सारे के सारे और नम्मर, ठीक है, वो थोड़ी से, एक बड़ साही कर लेना, बात समझ गए है, तो आपको कभी भी, एक से लेके, नैचनल नम्मर दे अच्छे होँ, और और टक आ रहे हो, और आपको पता लगाना हूं कितने wishने कृष्ट अवर है तो आदे-दय नी होते, आदे-दय तो इवन के केस में होते, और शक्णल अगरिक्ता लगाना है तो टोफम के मैन से माइनस एक बटे दो, और प्लस और पता लगाने कितने त प्लस एक बटे दो बोलो किस किस को क्लियर है मामला उम परकाश है जल्दी से बता देगा मिठा बटे दे आगे बढ़ जाए तो टॉपी डालेंगे हाउ टू फाइंड एक्स्पोनेंट इन फेक्टोल हाउ टू फाइंड एक्स्पोनेंट इन फेक्टोल हाउ सुझा जाए तो लाच्ट वाला कुछ नहीं है यह एक और नच्टनल नमबर लिया है बने यह और नमबर लिया है और और नमबर का फेक्टोरियल है तो अब्विस सी बात है एक से लेके 2N प्लस 1 तक नमबर होंगे इसमें इवन कितने होंगे तो टोटल नमबर जो है 2N प्लस 1 है उसमें से घटा दो 2N प्लस 1 में से घटा होगे तो 2N हो जाएगा बटे दो करोगे तो N हो जाएगा तो even natural numbers होगे, इस पूरे factorial के अंदर, एक से लेकिए 2 इंप्रस्वन तक जाएगा नहीं, उसमें even natural numbers होगे n, तो 2 की power n into n factorial और सारे और numbers यहां लिखती है, ठीक है ना, now the question, now the concept comes कि कैसे किसी factorial के अंदर exponent निकालते हैं, सबसे बहुत तो इस word को जाना वो जरूरी है कि exponent होता क्य है, तो जैसे मालूम ने आपको बताया कि 10 factorial लिखा हुआ है, तो 10 factorial का क्या मतलब है, 10 into, अब इसमें, मैं इसको prime factorization में convert कर रहा हूँ, मैं इन सारे numbers को prime numbers की form में convert कर रहा हूँ, जैसे मैं 2 को ढूंडता हूँ, कितने होंगे, यहां पे 2 कितने होंगे, एक, यहां 2 कितने हैं, यह 2 की power 3 है, 3, 1-2 यहां से आएगा, क्योंकि 6 को लिखोगे 2 into 3, 2-2 यहां से आएगे, क्योंकि 2 की power 2 है, और एक यह रहा 2, तो देखा जाए तो 3, 4, 8, 8, तो यह 2 की power 8 हो गया, तो यह जो 8 है, यह 2 का exponent है, exponent का मतलब power होता है, index कहते है, 3 देखते है, 3 का exponent, यह 3 की power 2 है, 2 तो यहां से आगे, एक यहां से आगे, यह 3 की power 4 हो गया, 5 का exponent देखते हैं, 4 का exponent नहीं देख रहा है, तो 4 तो 2 में मर्ज हो गया न, prime numbers की form में ही exponent दिखाला जाता है, ठीक है न, मतलब देखा जाता है, ऐसा नहीं है कि 4 की power में बना नहीं सकता, 4 की power 4 होगी उसका भी exponent होगा, लेकिन मैं अभी prime numbers को form कर रहा हूँ, तो 5 देखूं तो एक 5 मेरे चच्चा यहां से निकलाएगा, एक यहां से निकलाएगा, तो 5 की power 2 हो गई, 7 देखूं तो 7 की power 1 है, तो इस 10 factorial में अगर कोई आपसे पूछता है, 2 का exponent क्या है, exponent को capital E से denote करते हैं, exponent 2 का किस के अंदर, 10 factorial के अंदर, तो मेरे दोस, मेरे भाई कितना है, 8, exponent अगर मुझे निकालना है, 3 का, 10 factorial के अंदर, तो भी अच्यार आएगा, exponent अगर 5 मुझे देखना है, 10 factorial के अंदर, तो कितना है, 2 है, exponent अगर मुझे देखना है, 7 का, 10 factorial के अंदर, तो मेरे भाई कितना है, 1 Are you getting my point? तो यहाँ पे यह exponents मैंने इस तरीके से निकाल दिये लेकिन यह तरीका अच्छा तरीका नहीं है यह तो समझाने का एक तरीका होता है कि exponent होता क्या है बट actual में देखा जाए तो exponent अगर हम ऐसे निकाल देंगे तो कितना time waste हो जागा हमारा तो पगला जाएंगे भाई हम क्या करेंगे? हम एक system बनाएंगे उस system को follow करेंगे उसको करेंगे follow उसके लिए आपको ना basic greatest integer function के बारे में अच्छे से आना चाहिए किसके बारे में आना चाहिए? greatest integer function के बारे में जैसे अगर मैं आपको बताओं थोड़ा सा दिलाओं greatest integer function इसे कहते हैं greatest integer function तो greatest integer function की अंदर एक खास बत होती है कि अगर आप इसमें कोई input डालते हैं तो output आजाएगी जैसे 2.4 का greatest integer function क्या होगा? जो भी आप number इसमें डालते हैं उससे छोटा integer ये भार दे देगा तो 2.4 का greatest integer function 2 होगा मतला इसकी खास बत है इसकी USP है इसकी functionality है ये हर function अपने अपने इसाब से function करता है और output देता है अगर मैं बात करूँ greatest integer function की तो इसकी जो input है वो all real है इसमें आप कुछ भी डाल सकते हैं लेकिन ये जो result भार देता है ये हमीशा एक integer होता है याद रखिए कोई भी आप number अगर greatest integer function में डाल रहे हैं उससे छोटा integer ही भार आएगा 2.4 डालेंगी तो 2 आएगा 3.0000006 डालेंगी तो 4 आएगा integer डालोगे तो integer ही आजाएगा 10 डालोगे तो मेरे दोस 10 ही आजाएगा अगर आप कोई number minus में डाल रहे हैं तो ध्यान अखना minus 3.1 डाला तो minus 3 मत लिख देना minus 3.1 से छोटा integer सोचिए minus 4 है तो greatest integer function की खास बात क्या है वो ले तो सब कुछ लेता है लेकिन देता सिर्फ integer है दबा के like ठोक दो clear रहे तो अगर आपको इतनी सी बात clear है तो समयलो आपको exponent निकालना आपके लिए कोई बड़ी बात नहीं रहे गई exponent निकालना तुम्हारे लिए बड़ी बात नहीं रहे गई तो अगर मैं कहता हूँ कि मुझे exponent निकालना है 2 का 100 factorial में किसमें? 100 factorial में तो देखो कितना simple process होता है कितना ही simple होता है तुम कहोगे सही measure कितना ही simple है तो भाई करना क्या है आपको अगर कभी भी किसी factorial के अंदर किसी भी prime number का exponent निकालना हो ध्यान अखना यह जो concept करा रहा हूँ यह जो short cut करा रहा हूँ यह prime number के exponent के लिए है तो आप उस 100 को जिसके factorial के अंदर आपको किसी का exponent निकालना है तो उसको 2 से divide करके भार greatest integer function ठोक देना है और नीचे number power को बढ़ाते चले जाएंगे बढ़ाते ही चले जाएंगे रुकेंगे नहीं अपने आप ही रुक जाएंगे अपने आप automatic रुक जाएंगे मुझे पता है आगे देखो लिखने का फाइदा नहीं है क्योंकि 2 की power 7 जो होता है वो 128 होता है आप number नीचे का और नीचे number जो लिखोगे power बढ़ाते हुए वहीं तक लिखोगे जब छोटा रहेगा उपर से सोचो उपर वाला छोटा हो गया और नीचे वाला बढ़ा हो गया मतलब यहाँ पर 2 की power 7 तक ले जाता है तो 2 की power 7 तो 128 होता है और 100 बटे 128 क्या होगा 0 point something जब denominator numerator से बढ़ा हो जाता है तो answer point में आता है decimal में 0 point something 0 point something का greatest interior function क्या होगा सोचो 0 होगा तो आगे अगर आप लिख भी लोगे 2 की power 7, 2 की power 8, 2 की power 9 तो आना final result 0 है तो no need to write तो आप ऐसे समझेंगे आप तब तक ही लिखेंगे जब तक नीचे वाला नंबर शोटा रहेगा तो चचा यह आगया 50 चचा यह आगया 25 क्यों आया 50 25 दिख रहा है क्लियर यह 8 8 से divide करोगे इस सोखो तो बारा अट ने चैना है बारा पॉइंट सम्थिंग तो बारा पॉइंट सम्थिंग का greatest interior function बारा चचा यह कितना है 16 चिका चैना है 6 पॉइंट सम्थिंग 6 आ गया 32 तीन और यह रोक हो गया आँ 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 97 आँ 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 97 तो exponent of 2 कितना आया 100 factorial में 97 मतला 2 की power 97 चमकेगी किसी परकार मेरे दोस्ट मेरे वईया हो मेरे वईया 100 factorial के अंदर अगर 3 का exponent निकालना है तो तो 3 से divide कर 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 ना 100 by 3 का square 100 by 3 का cube तो यह आ गया 33 point something something 33 आ गया यह है 9 11 आ गया यह 27 ती 83 आ गया और यह एक आ गया 48 हो गया 5 का exponent निकालने मेरे दोस्ट 24 आ गया तो इसका मतलब है 100 factorial में 2 की पावर 97 है 3 की पावर 48 है और 5 की पावर 24 है 7 की पावर इप कुछ होगी मैं निकालनी रहा मेरे दिल नहीं कर रहा क्या ही करना है concept समझाना है मुझे तो तुम कर ले ना साथ से डिवाइड करना एक बस साथ स्केर से करना अब यह मैंने लिख दिया तो अगर कोई पूछे 100 factorial में 2 का exponent कितना है तो 97 है 3 का exponent 48 है 5 का 24 है अब यहां से एक और नहीं चीज़ सीखने को मिलती है आप मुझे बताओ किन दो prime numbers को multiply करके 10 मनता है किन दो prime numbers को multiply करके 10 मनता है यह बताओ तुम चलो सिरफ दो ही prime number है एक 2 और एक 5 इनको ही multiply करके आप हमेशा प्राप्त क्या करेंगे 10 प्राप्त करेंगे तो अगर मैं आपसे पूछूँ इसमें 10 की power कितनी होगी तो आपको 2 के exponent और 5 की exponent को merge करना पड़ेगा 2 की power 97 जब 5 की power 24 है भिड़ेगी तो 10 की power 24 बनेगी क्योंकि छोटा number 24 है मैं आपको थोड़ा सा explain करना चाहता हूँ 97 में से मैं थोड़ा टुकड़े मारता हूँ तो टुकड़ा करता हूँ इसका 2 की power 24 ले लता हूँ अलग 73 मेरे भईया अलग ले लेता हूँ देखा जाए तो यहाँ पे 2 की power 73 रह गया 3 की power 48 रह गया और 2 की power 24 है और 5 की power 24 है वो मर जोके 10 की power 24 हो गए तो यहाँ पे 10 की power 24 हमें क्या represent करता है 10 की power 24 यह represent करता है कि 100 factorial के end में 24 0 होंगी कितनी 0 होंगी 24 0 तो आप मुझे ध्यान से बताइए सोच के बताइए 10 की power क्या बनी 10 का exponent वो ही होता है जो 5 का exponent होता है ठीके न, exponent of 10 जो होगा exponent of 10 किसी भी factorial में वो 100% 5 का exponent होगा और वो ही हमें represent करती है number of zeros at the end of in factorial मतला अगर कोई आप से बोले find the number of zeros in किसी का भी factorial माले 70 का factorial उसने बोला 70 factorial के end में 0 बता कितनी है तो तुझे कुछ नहीं करना you just need to find the exponent of 5 तो exponent of 5 जब तू निकालेगा 70 factorial में 70 बटे 5 भार greatest 70 बटे 5 का square 14 25 दूनी 16 तो 70 factorial के end में 16 0 प्राप्त होंगी समझ रहे हैं बात को बटा इतनी साध्गी से मैंने कभी बढ़ाया नहीं है समझ रहे हैं इतनी साध्गी से तुम्हें पढ़ा रहा हूँ रिस्पॉंड करना जुरूरी होता है जल्दी से बताओ बटा clarity आ रही है feeling आ रही है कि नहीं हाँ जल्दी से बताएंगे बटा clear आ है कि नहीं किसी भी factorial के अंद में कोई सभी prime number का exponent निकालना है या किसी भी factorial के अंदर कभी भी number of zeros पता लगाना हा तो number of zeros अगर three limiting reagent five limiting reagent हाँ अरे वाँ ठेके तो कहने का मतलब यह है कि अगर आपको कभी भी किसी factorial के अंद में number of zeros निकालना है तो you will have to find the exponent of five 5 के exponent आपको बटा number of zeros देगा किसी भी ठीक है तो एक question आपके लिए बनता है इसी बात पे find the number of zeros डर है तो नहीं at the end of चल भाई तू ले ले दोस्तों का फेक्टोर दोस्तों के फेक्टोर में end में बताई हो कितने जी रोऊंगी फटाक से बता दे जल्दी से शाबाश आख लगा दी चार का exponent पूछे का नहीं पूछे का तो दो का exponent निकालके अद्दा कर दियो अद्दा कर दियो अद्दा तो चार का इसको करते हैं पहले पहले है प्रेक्टिस की बात कि आप कितनी प्रेक्टिस करते हैं ठीक है सीधा पांसे डिवैड करो चालिस तो आगया था पांचो का अभी सोताना फिर पक्चैस से करो गए तो पच्चैस आट देदेगा फिर 125 से करहोगा, 125 तीन देदेगा, जहां तक मैं ढीक पा रहा हूँ, 51 इस का आनजर आना चीए, बात समझ गए, भाई 125 तीया कितना होता है, 375, ओ सॉरी, 125 एक कम होगा ने, 49 आएगा, 49 आएगा, चचा-चा, 51 गलत है दिव्या, उपर दिल बना रही है, यह क्या बात होती है, गलत आंसर पे कोन दिल बनाता है, पचास भी गलत है तनुझ, तेरा नाम तनुझ बिल्कुल मेरे जासा अनुझ, लेकि तु गलती कर रहा है बिल्कुल, गलत बात, 51 कहां से आजाएगा, 49 आएगा, गलत दांसर पे कोन दिल बनाता बाई, दिल को संभाल के रखिए, बहुत काम की चीज़ है, कभी भी बहक सकता है, कभी भी महक सकता है, ठीक है? अब एक बच्चे ने बूचा, सर, non-prime numbers का exponent कैसे निकाले, किसे ने बोला, सर, 14 का exponent निकाल दो, हाँ, बटा, वो तो हाई, अनुझ, सर, पेपसी, दो रुपे की पेपसी, अनुझ, सर, सेक्सी, उसमें कहने वाली बात कहां, अनुझ, सर, तो हाई, सेक्सी, कैसी बाते करते है, यह कोई कहने वाली बात आती है, ठीक है, वो बताओ, जो तुम्हें नहीं बता, या मैं बताओ, जो तुम्हें ना बताओ, ठीक है, देखो जब, तो मैं यह कह रहा था, मेरे भाई, अब एक बच्चे ने पूचा, सर, सर, जी, 6 का exponent निकाल दो, 6 का, अधिपांशू ले प्राइम में, जैसे 6 को तोड़ सकते हैं, 2 और 3, तो बड़े वाले प्राइम नंबर का exponent, ही 6 का exponent होगा, तो exponent of 6 जो होगा, किसी भी फेक्टोरिल में, वो exponent of 3 होगा, समझ रहे हैं कि नहीं? जैसे मैंने अभी आपको exponent of 10 करवाया था, किसी भी फेक्टोरिल में, मैंने इस 10 को कैसे तोड़ा सा, 2 इंटू 5 में न, तो बड़े वाले प्राइम नंबर का जो exponent होगा, वही 10 का होगा, क्योंकि जब आप मर्ज करोगे, 2 की पावर सम्थिंग और 5 की पावर सम्थिंग, त बड़े वाले इससे मानने बुला कि 2 की पावर 7 है और 3 की पावर 4 है, तो कोई आप से पूचे 6 की पावर क्या बनेगी इससे, तो आप्वेस की बात है जब 2 की पावर 7 और 3 की पावर 4 को multiply करेगा, तो यहां के 2 की पावर 4 ही तो इसससे multiply होगे 6 की पावर 4 बनाएगी है, तो किसी भी non-prime numbers का अगर तू exponent निकालना चाहता है, तो उसको prime number में तोड, बड़े वले prime number का जो exponent होगा, वही उस number का exponent होगा, बताओ clear है कि नहीं, दबा के लाइक ठोको दिल बनाओ, दिपान्शू पाल को call पर ले लेते हैं, दिपान्शू पाल wants to talk to me, दिपान्शू, वही दिपान्शू पाल पर आई, खौल पर आओ, मैंने raise hand option ओके कर दिया है, खौल पर आओ, नहीं आना, मर्जी है भाई, सब बड़ी आए सर, सही चल रहा है जीवन, कोई दिक्कत तो नहीं है जीवन में, लग रहा है कि फोड़ देंगे पेपर, आजा पिटा दिपान्शू, लग रहा है फोड़ देंगे, फोड़ देंगे ना, फोड़ हैंगे से निया, येस दिपान्शू, नमश्कार Congratulations क्या हुआ प्रब्लम आ रहे हैं किस चीज़ में प्रब्लम आ रहे हैं किस चीज में प्रॉलम आ रही है कि कुछ नहीं करना होता है जब ऐसी चीज़े हो ना बोर्ड भी आए प्रेशर जदा हो तो पड़ाई जदा करनी होती है एक प्लैनिंग सिस्टम बनाना होता है समझ रहा है मेरी क्लास तो ले नहीं है इंडिया में मैस्मेटिक्स तो बहुत जुरूरी है उसका तो पकड़ बना के रखने ही बढ़े हैं तक तो बस टच में रहा है मैस के बोड के पेपर के बाद 11 को सट्रेट बोड़ा सी भी ऐसी है तो ग्यारा तरीकों तरी पेपर खतम है ग्यारा मार्च को एक मीने के अंदर तुस्से काफी कुछ करवा लुआ मैं ठीक है पेंचन मतले लेकिन टच में रहे थोड़ा थोड़ा मेनत को डबल करना है और कुछ नहीं करना है समझ रहा है हाँ हो जाएगा पेंचन मतले मैं तेरे साथ हूं एंड तक रहुँगा क्या कहते है गरवले इस वले attempt में नंबर आने चाहिए? नहीं तो शादी नहीं कराएंगे? हाँ पेटा हो जाएगा ना घरवलों को क्या की करूँगा मैं महिनत? दिल से दिल प्याद रखके बोलों के फोड दूँगा ऐसे बोला कर उनको भी confidence दिया कर ठीक है? कौन पढ़ा था मुझसे? आपके दिदी? क्या नाम था? विशाका? मुझे याद नहीं है कोई बात नहीं वेटा तू भी करेगा तू भी निकाल देगा मैं ते देख मैं ते कितने दिल से पढ़ा रहा हूँ तुझे देखी रहा हुआ तू दिल देखा तुने मेरा? कितना जबरदस दिल है? कितने बढ़ी है तरी कैसे पढ़ा रहा हूँ है? तू अगर लगा रहेगा मेरे साथ तू बेटा तू बेटा तू अगर मैं अटमेटिक्स का रिटन तो ऐसे मजाक में करवा दूँगा उसके बाद तू बेटा जब तू एक मीना बच्चे का तू मुझे कॉंटेक्ट करी हो मैं एक वीडियो बना दूँगा बच्चो को ग्यारा तरीको मैं लाइव आँँगा बच्चो को बताने के लिए कि एक मीने में क्या करना है जो बच्चे ट्वेल्थ वले हैं टेंशन म तुम्हारे बोर्ट्स पथ पिछले पढ़ाई करनी होती है बस क्लियर हुआ कि नहीं तो किसी भी नंबर का एक्स्पोनेंट आप निकाल सकते हो एक छोटी सी बात और लिखलो यार छोटी सी प्यारी सी नननी सी मुननी सी ठीके ना किसा प्यारी सी मुननी सी थपो पिदरा छोटी के बात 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 생각을 हो किसी एकी, आप सकते होको किस 뚜मनी का दो। आपाो किसे ज्सब्स यह आया हो कुश्चन है प्रोड़क्ट आफ एन कॉन्सेक्टिव नेचरल नंबर्स या इंटीजर्स इस अलवेश डिवीजिवल बाइन फैक्टोरियल जिसे मालू मैंने साथ नेचरल नंबर्स लिख दिये कहीं से भी स्टार्ट करो उसको जिसे 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 साथ कॉन्सेक्टिव नेचरल नंबर्स इंटीजर्स लिखा है मैंने उपर तो नेगेटिव ले सकते हो इनका प्रोड़क्ट कितनों का प्रोड़क्ट है ही? साथ का प्रोड़क्ट है तो यह हमेशा साथ फेक्टोरिल से डिविजिबल होगा आप चेक कर सकते हैं साथ, छे, पांच, छे, तीन, दो, एक, आटो के सब कट जाएगा तो प्रोड़क्ट ओफ न कॉन्सेक्टिव इंटीजर्स इस अलवेस डिविजिबल बाई न फेक्टोरिल क्टोरिव प बाईक्ट हैं की झालक चोरिव टतोरिव दिसित अ Crystal हो गया, नोट कर लियो, बहुत बढ़ी है, तो एक कोश्चन है, जो दो बर आचुका है एंडे में, हरमेशा मैंने करवाया है, कोपी में, और पूछा है, तो कोश्चन पहले मैं आपको दे देता हूं, कोश्चन है, आर इंटू आर का फेक्टोरियल, आर एकोल टू बन से ले कोश्चन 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 पूछा गया है, और जब मैं एक कोश्चन करवाता था जो आप करवा देते हो, और एक बारनी दो बर आगया लगाता है, तो अब यहां पर इस कोश्चन को पहल तो समझना वो जरूरी है, कि इसमें आर की वैलियोंगर मैं 1 डालता हूँ, तो क्या निकलेगा, 1 इंटू 1 का फेक्टोरियल, 2 इंटू 2 का फेक्टोरियल, 3 इंटू 3 का फेक्टोरियल, कहा तक, 10 इंटू 10 का फेक्टोरियल, यही मतलब है न, अब मैं इसके आप्शन दूँगा तो थोड़ा साब को या फिर none of these तो भाई आप देखिए options small small single term के या दो term के और question में इतनी सारी terms तो भाई कुछ ना कुछ तो कलागारी करनी पड़ेगी कि इतनी सारी terms छोटी हो जाए तो उसके लिए मैं कुछ ना कुछ काम तो करूं भाई 1 को लिख सकता हूं 2-1 इस 2 को लिख सकता हूं 3-1 इस 3 को लिख सकता हूं 4-1 इस 10 को लिख सकता हूं 11-1 चैन भी राइट और नॉट अब इससे फाइदा क्या होगा जब मैं इसको इससे multiply करूं 2 x 1 factorial 2 x 1 factorial क्या हो जाएगा 2 factorial और 1 x 1 factorial 1 को तो आप किसे से multiply करोगे तो वही number ही आ जाता है 1 factorial 3 x 2 factorial और 1 x 2 factorial 4 x 3 factorial और 1 x 3 factorial इससे फाइदा क्या हुआ कि हर bracket की पहली term अगले bracket की दूसरी term से cut पा रही है यह cut गया और यह भी पिछले बले से cut जाएगा बचे गया 11 factorial क्योंकि इसको आगे काटने वाला कोई मिलेगा नहीं और 1 factorial बच गया क्योंकि इसको काटने वाले पीछे कोई term नहीं थी 1 factorial 1 होता है तो 11 factorial minus 1 आ गया तो इसका general result मैंने हमेशा बच्चों को याद करवाया है class में कि r x r factorial r 1 से लेकि अगर n तक है तो आंसर होता है n plus 1 का factorial minus 1 यह आपके लिए भी एक general result है जो काम का है r into r factorial is equal to n plus 1 का factorial minus 1 ठीक है अब nd के paper में जो question आया अभी note करवा दूँआ बचाने वो कैसा आया an दे रखा है n into n factorial same question आगया भाई एक दम ना थोड़ा सा root change कर दिया sigma के जगा उसने ऐसे दे दिया यह question आया हमारा 2016 के paper में आया second में या first में तो भाई जिनको तो मेरे पढ़ाई भी बाते याद थी वो तो लगा दिया 10 second में answer आ गया और जिनको याद ने थी उनके लिए जिनको नहीं पड़ रखी ऐसी चीज़े उनके लिए तो बहुत ही heavy question था कहते रहे कि तरह बड़े मुश्किल paper आया था इस बार थेक है ना तो भाई इस question में कुछ था ही नहीं आ रहे है यह तो बैंगण question था यह था बैंगण तो यह वही तो है 1 into n into n factorial तो इस कांसर था सीधा n का काम कोन कर रहा है 10 तो सीधा 11 का factorial minus 1 सबसे पहले जो सब बच्चे इसको लिख लेगे जो मैंने अभी करवाया है हो सकता है कुछ बच्चों को clarity ना आई हो तो मैं इसको repeat भी कर दूँगा लेकिन मैं पहले पूछूँ को clarity आई है कि नहीं है ठीक है clear है हो जाएंगे यार तो पड़ेगा तो होगे न धीरी धीरी होगे यार टेंशन मतले तो last step एक बार करही देख ले बटा ये clear है तुझे देखिए हाँ पर इसको तुने 2-1, 3-1, 4-1 में तो मुझे लगता है तुझे को कोई दिक्कत ने आई होगी अब तो ये normal multiplication करनी भी आती होगे तो उन्हें बच्छमन में सीखी होगी normal multiplication है कि this into this जैसे मैं तो दिखा जेता हम जैसे x-y into z होता है तो कैसे करता है multiply x को z से करता है नहीं कि x-z minus y-z वो ही किया है मेरे बहिया 2 को 1 factorial से multiply करेगा तो 2 into 1 factorial सोच क्या होगा 2 factorial नहीं होगा और 1 into 1 factorial तो 1 factorial ही होगा 3 into 2 factorial 3 factorial होगा 1 into 2 factorial 2 factorial होगा यहां तक पोज़ गया तो उसके काट देया कट रहा है सब कुछ बस एक ये term बच जाएगी क्योंकि इसको काटने के लिए पीछे कुछ नहीं मिलेगा और एक ये बच जाएगी क्योंकि इसको काटने के लिए पीछे कुछ नहीं मिलेगा तो answer 11 factorial माइनस 1 आ गया फिर मैंने एक जनरल फार्मॉला डराइब कर दिया बहुत बढ़ी है प्रोग्राम डन है होगे मामला के नहीं है कोश्चन जो आया एक तो ये आया था ये शहें 2021 में था एक बर मैं बताना चाहता हूं दूसरा कोश्चन मी न पैंडिंग रहेगा नहीं तो काँ 2022 को पैला वेपर चेक करते हैं इसमें था क्या आई सी पैपर में था मुझे याद आ गया यह रहा यहीं करा दूँआ तो यहाँ पर देखिए ज़रा यह कोश्चन था यह 2022 में रिपीट हुआ है कोश्चन पहले 2021 में था फिर 2022 में तो यहाँ पर 2 इंटू 2 का फेक्टोरियल 3 इंटू यह 2 इंटू 1 कितना होता है 2 फेक्टोरियल तो 1 न 2 इंटू 2 फेक्टोरियल हो गया 3 इंटू यह कितना है 3 फेक्टोरियल 4 इंटू 4 फेक्टोरियल कहां तक जा रहा है 9 into 9 factorial प्लस में 2 इसको ध्यान से देखी यह तो shortcut अभी करवाया है लेकि इस shortcut में कमी है 1 into 1 factorial addition में नहीं है क्योंकि जो मैंने आपको करवाया मैंने जो आपको करवाया और यह गायब हो गया जो मैंने आपको अभी करवाया वो उसमें 1 से start हो रहा है 1 into 1 factorial से तो यह कमिट ही इसमें तो यहाँ पर 2 into 2 factorial तो है 1 into 1 factorial की कमी है तो 1 into 1 factorial मैंने add कर दिया और 1 into 1 factorial मैंने subtract कर दिया और plus में 2 भी है तो यहाँ से लेकि यहाँ तक का shortcut लग गया 10 factorial minus 1 n plus 1 का factorial minus 1 वला minus 1 into 1 factorial दो 1 ही होता है plus 2 यह कट गया 10 factorial इसका answer था B option बोलो clear है कि नहीं मैंने 3rd attempt में return qualify किया था और screen out हो गया अब वो जोश नहीं बन रहा अधित्ते कैसी वादे कर रहा है जीवन में हार जीत्तों चलती रहती है यार इसका मितलए यह सुड़ना है कि तू घार मान लेगा हार जीत्तों जुन्दिकी का पार्ट है मेरे भाई बार बर वही बाते याद आती है कौन सी बाते ऐसे कोशन खुश से नहीं बनते सर अब बनेंगे न ठीक है न अब हम आ गए हैं अब सब के कोशन बनेंगे अब मज़ा आएगा ठीक है न हमारा भी पढ़ लो तूने क्या लिख दिया मुझे अगर कोई कोशन नहीं होता तो मैं आपको याद कर लेता हूँ हो जाते हैं जैसे ही आप सामने सौल कर रहे हो किया वात इतना बड़ा कॉंपलिमेंट यार मेरा सेटेडे संडे तो खा गया तू खा गया तो मेरा सेटेडे संडे मेरे कोशन नहीं आने वाली साइड हो जाता हूँ आया बेटा एक मिनिट में तब तक नोट करो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि दो दो कि अटाल को झाल कि अटाल के अटाल कर दो कि अबड़ादी है अब आए था लगा लो पिटा एक मिनट ना सफाई होगी वही से लगा लो आप ठेक है कर दो कर दोफ बम्रो खो एक मिनट में खर लो मुभा Im झाल बड़िए झाल कि लात जाएंसuft। हाँ हाँ जितन दर सही बोले आव हाँ यार इस नीचे से निगर जाना बच्चे देखते आपको यहां से तिखा ना कैमरे से यहां से तिखा ना कैमरे से हुआ है कर दो कर दो कर दो हो अ को सहा रटकाश के लग में झाश हो लिए को चाहँ मेंगा हुआ हो को किया थाता रहा हैं प्रक्षालि करेंड जयोगां क्या वात है वितुष क्या वात है सुर्यांश कहा रहा है सोतन की कसम सोतन ओ शितान की कसम मुहीं लगा तो गहरा है सोतन की कसम कि नहीं होगा बेटा विश को मारे कोशन हो तो मैं बड़ा प्रशान हो जो यह कप करा होगे वो कप करा होगे देख मैं तो बता देता हूं पहले पी एंसी होगा उसके बाइनमर होगा प्रवैल्टी होगी स्टाट्स होगी उसके बाद सीकुएंस इरीज कराऊंगा पहले बाइनरी नंबर उसके बाद तो कशिष ने कमेंट किया है किसीने भी क्या हो तुम सोतन की कसम खा रहे है है शितान की कसम बोली थी चलिए बढ़े आगे ले चले तुम्हें आगे की और टापिक डालेंगे कॉम्बिनेशन क्या टापिक है कॉम्बिनेशन जो करारों कर लो ना है अल्जाब्रा की शीट अप्लोड टैलिग्राम पर अप्लोड कर दो प्रिंट आउं निकालना यह कर रखिये कितनी बार करूं या एक एक चीज को मैं जार दोबारा कर दूंगा और बता और बता चालो कॉम्बिनेशन बढ़ते हैं इस देर आर and different things out of which are things to be selected then number of ways will be NCR the number of ways will be NCR द्यान अखेंगे, दो चीज़ों को highlight करेंगे, एक तो different को बस, different things different को highlight करेंगे, एक ही चीज़ को highlight करना है, different, ये formula तब भी लगता है जब different चीज़े हो याद रखिए कि अगर आपके बाद N different things है और आपको उन में से R things को select करना है, कितने things को select करना है R things को, तो R things कितने तरीके से select हो जकती है, उसके number of ways जो होते हैं, वो NCR होते हैं क्या होते हैं, NCR क्या होते हैं, NCR NCR में N भी different है, R भी different है मतलब कहने का यह है कि अगर आपको combination बनाने R चीज़ होगे, जैसे मालो एक classroom में 20 बच्चे हैं, मुझे दो-दो के combination बनाने हैं तो N 20 हो गया, बच्चे तो सारे different है होंगे, identical होंगे, और आपने selection जितनी करना है, वो R होता है आपने 3 बच्चों को select करना है, 3-3 के combination मनाने हैं, तो भाई, R 3 हो जाएगा 2-2 के combination मनाने हैं, तो R 2 हो जाएगा, बात समझ गए है NCR को कैसे solve करते हैं, formula होता है, N factorial upon में, N-R का factorial, R का factorial याद रखिए, यह जो R है, यह चीजे हैं, जो हम select कर रहे हैं, कहां से कर रहे हैं, N से कर रहे हैं तो इसका हम जो R है, वो 0 से N के बीच में होगा R जो है, वो 0 से N के बीच में होगा, कहने का मतलब है कि ऐसा तो कभी नहीं हो सकता है, कि चीजे 10 हैं, और select 11 कर नहीं है बहिए, अगर चीजे 10 हैं, तो selection 0 से 10 तक ही तो रहेगा यहां तो नहीं करोगे, यहां 1 करोगे, यहां 2 करोगे, यह 3, 4, 5, 7, 9, 10 तक करोगे इसलिए R जो होता है, इसकी restriction है, कि यह 0 से N तक होगा N हमेशा R से बड़ा होता है, क्योंकि चीजे जो हैं, वो जहां से select होरी हो तो जदा ही होंगी NCR में अगर मालू मुझे solve करना है 10C3 को, तो 10C3 कैसे solve किया जाएगा एक तो तरीका यह है कि आप प्रापर तरीके से 10 factorial upon में 10-3, 7 factorial, 3 का factorial करो तो 10 into no into 8 into 7 factorial लिखो, फिर 7 factorial लिखो, 3 factorial को 6 लिखो, कटा पिटा करो पिर कार्ड पिट के 120 answer आ जाएगा, मैं अगरा रहा है यह से, यो ना हो पाएगा 10C3 का क्या करेंगे, 10 को 3 बार down multiply करेंगे, 10 into no into 8 बात वही है, बस थोड़े से seconds को बचाने वाली बात है, कुछ seconds को बचाने वाली बात है तो 10 into 9 into 8, 3 बार down multiply कर दिया, 10 into no into 8 और नीचे लिखेंगे 3 का factorial, जो कितना होता 6, 120 आ गया 10 into no 1 into 8, 3 बार down multiply किया, 10, 9, 8 और नीचे लिख दिया 3 का factorial अब जैसे मालो आपने लिखा 12C4, 12C4 सौल करना है, तो 12 into 11 into 10 into 9 4 बार down multiply किया, क्योंकि 12C4 लिखा हुआ है, जो नमबर लिखा है, उसे हिसाब से आप down multiply करेंगे और नीचे आजएगा 4 का factorial 24, सौल करेंगे 495 की प्राप्ति होगी मालो आपने सौल करना है 13C2, तो 13C2 का क्या मतला होगा, 13 को 2 बार down multiply करेंगे 13 into 12 नीचे दोगा factorial, ठेके न, कितना आजएगा, 13 चिका 78, मालो आपको सौल करना है NC4 को, तो NC4 को सौल करना है क्या मतला होगा, N into N-1, N-2, N-3, 4 by down multiply, नीचे क्या आएगा, 4 का factorial, factorial मैंने आपको एक से लेके 10 तक याद करवा दिये हैं, तो दिक्कत नहीं आएगी, factorial लिखने की नीचे, बोलो clear है कि नहीं, जल्दी से बताएंगे, clarity आ रही है कि नहीं आ रही है, note down, note down करेंगे, करें में आएगे, की नहीं श्याद已经ने आएगे, कर दो झाल झाल कि एक छोटा छोटा बना रहा हूं मैं सुवे सुवे करके दिखाओ इफ 2N C3 रेशयो N C3 इक्वल टू 12 रेशयो एक फाइंड एन ओप्शन्स आर साथ आठ नो छे तो इन कोश्चन्स को आप हिटन ट्रायल से भी कर सकते हो ऐसा नहीं है ठीक है ना ओप्शन चेंज कर रहा हूं थोड़े 5, 6, 7, 8 हिटन ट्रायल से भी कर सकते हो ऐसा नहीं है कि नहीं कर पाऊगा लेकिन फिर भी मुझे दूसरे त्रीके से भी आना चाहिए हिटन ट्रायल से बात करूँ तो आप उप्शन उठा उठा के चेक करो कि कौन से उप्शन को डालने पर 12 रेशियो ही काता है जैसे अपने 5 डाला तो कितना बन जाएगा 10C3 रेशियो 10, 12 आ गया तो भाई पहला यह उप्शन है खतम बात अब आप सोच रहोगे कि सर आपको तो 10C3 याद है देखो मुझे तो काफी कुछ याद है आप हीटन ट्राय लगाओगे तो हो सकता है आपको 10C3 की वैल्यू डिरेक्ट ना पती हो पता हो तो फिर वो आप निकालनी पड़ेगी बाकी वैसे भी बहुत सिंपल है 2NC3 कितना होता है 2N को डाउन मल्टिप्लाय करेंगे 3 बार और नीचे क्या जाएगा 3 फेक्टोरियल फिरें C3 को 3 बार दाउन मल्टिप्लाय और नीचे क्या जाएगा 3 फेक्टोरियं एक्टोरियल कितना 12 यह कट गया यह से यह लिखो इमद 3 फेक्टोरियल थनीचे क्योंकि वैसे भी कट नहीं है वो तो ब्रैक्टिस की बात है अब N से N निकल लिया यहां से 2 गमन आ रहे गया यहां से 2 common आएगा तो यह 12 के 4 हो जाएगा और बचेएगा कि n-1 इस n-1 से कट जाएगा नीचे n-2 बच जाएगा सिरफ राइट में आजेगा 12 यह से यह 4 से 3 2n-1 इक्वल टू 4n-8 तो minus 2n इक्वल टू स्वरी सम्थिंग वेंट रॉंग 3 आएगा न यह तो 2n-1 इक्वल टू 3n-6 तो n की वेल्यू आगई 5 बोलो clear है कि नहीं तो यहां पर अच्छे ता समझ लो कोई जल्दी नहीं है मुझे यार तेखे मेरा target जो है मुझे complete कैसे करना है मुझे पता है जन्वरी के एंट तक तुम्हें कहां तक लेके जाना है मुझे पता है और एक मिनटे यारे call आया है बड़ा important लग रहा हालो जाइन बेटा अंडियस एडियस हाँ बोलो अंडियस एडियस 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 हाँ जाइन विच में फोन उठा लिया है अभी ना मैं क्लास में तो अगनी की बैच की कि लाज चल रही है और मैं क्लास में बीच में फोन उठा लिया मेरा कहीं से ना कॉल आना था अच्छली अर्जन तो मुझे लगा किसी उनीका होगा लेकिन तू तो तो अगनी बैच का शुरूर निकला तेरी सारी डिसकस कर अज भी कल भी ठीके ना चुटी ओप एम आज कल मैं तो तो फोन मुझे ना साड़े बारा लगा ली बच्चे मैं कहीं निकलू आटा मैं रास्ते में बात करूप खरमागा ठीक है ठीक है? समझ आया है कि नहीं आया है? इमानदार इसे बताना पड़ेगा जल्दी से लिखे बता देंगे चैट पे समझ आया है कि नहीं आया? लिखेंगे लिखेंगे शावाशे जल्दी आ गया है एक अधने चैट रही है अधनर एटि intern प्ली और हुअज हो गई आपकी तो मूझ गया यार एक्शली क्या होता है कि जब शूटिय के बाद जब किसी का कॉल आए और वो कहते की आज ळे आज़ लंच करते हैं साथ में में डिनर करते सास में, पार्टी करते सास में, becue मैं कहता हूँ यार अभी तो महै तीन दिन फी था यार, अब तू आज बता रहा हैं जब मैं फ्री नहीं हूँ तो वो मुझे कहते हैं कि आप तूने बताया नहीं तो तेरी शुटिया थी यार। मैंने आप खुद सब को कॉल करके मैसेज कर दिया है कि भाई मेरे चुटिया चल रही है इसको बुलाना है भला लग ठीक है दोनों से कर सकते हैं वह तो आपकी मजी या रहे है तो हम कहीं जाने का प्लाइन हो गया हम जाएंगे लेकिन उससे पहले आपको कुछ-बात बाते बता影片 के रहेंगे अन्सी वन कितना होता है और राकिन कितना होता है इन्सी जीरो कि दिया लुगर एं pierwsze करवाने को तो लोग एक मीने में भी करवाना मुझे लग रहा है मैंने recording बहुत कोर्स है, 37, 11, 12 पड़ानी होती है पूरी, उपर से बच्चों से बात भी करनी होती है, उपर से बच्चों के डाउट भी लेने होते हैं, उपर से बच्चों को बहुत सारे कोर्शन करानी होते हैं, टेस्ट लेने होते हैं, यह जो लोग कहते हैं बस दो मीने में कोर्स क लिए कर लो इतनी इमानदर से कोई लिखता नहीं है ना पूरा कोर्स कटम करा देंगे यार कैसे कटम करा सकते हैं दो मीने में 37 चप्टर जब मैं आपको कहता हूं कि कोई भी एक बच्चे को कहता हूं जा बेटा उस शेल्फ में बारा बुक्स पढ़िए एक बुक उठाला त बताओ अधिट्य के बारा तरीके नहीं होंगे बॉख लाने कि योकि मैंने यह तो नहीं बॉला नौ कि आ यह हिंश्ट्री की बुक लेता क्या वैंने बोले हैं ओने से कोई ही एक बुक उठाला तो बारा तरीके होंगे तो इस तरीके से चीज़ सम्झ अथा है कि N में से ज तो जब books उठाला और जैसी books उठाता है वो सारी की सारी में अधित्य को पीछे से बाई जगा तो अधित्या मतला कोई भी book, mood change हो गया भाई तो अधित्य सारी की सारी उन books को भी छोड़ देता है और वापिस आजाता है खाली आथ मतलब N में से अगर 0 चीज़ सेलेक्ट करेंगे तब भी answer एक आता है क्योंकि उस time पे आफ सारी चीज़ों को सेलेक्ट नहीं कर वे है इस chapter के अंदर हम number of ways निकाल रहे हैं कि किसी भी काम को करने के कितने तरीके होते है तो किसी भी काम को करने के तरीके हमेशा natural number की form में होते है इस chapter का answer कभी भी 0 नहीं आता, negative में आता और decimal में नहीं आता इस chapter के अंदर जितने भी questions बनेंगे उनका answer कभी negative नहीं होगा, 0 नहीं होगा, decimal में नहीं होगा कोई सी भी काम को करने के तरीके negative में हो सकते, 0 नहीं हो सकते और fraction में नहीं हो सकते, इतली इस cancer भी 1 है, इसके इलावा NCR, N-R के equal होता है, आप N में से R चीज़ों को select करो या N में से N-R चीज़ों को select करो बात एकी है, जैसे अगर मालो मैंने बुला 10 में से 3 चीज़ों को select करो या 10 में से 10-3, 7, 7 चीज़ों को select करो, बात एकी है, 10 में से 3 चीज़ों को select करो, या 10 में से 7 चीज़ों को select करो, बात एकी है, NCR equal to N-R, जैसे 20C9 लिखो, या 20C11 लिखो, इस बात को मैं explain करना चाता हूँ, example से, माल लेते हैं मेरे पास 5 चीज़े है, A, B, C, D, E, अब मैं इ 10, और यहां फिर मैं 5 में से 3 चीज़ों select करता हूँ, तब भी answer 10 ही आएगा, हम बना के दिखाना चाता हूँ, आपको clarity आए, कि 5 में से, सर जी, 10 चीज़े, 2 चीज़े select करी, तो 10 कैसे आ रहा है, और 5 में से 3 करी, तब भी 10 हा रहा है, तो क्या होगा 5 में से, जब आपने 2 च बनेंगे 10 combination, अब याएंगे, ABC, ABD, ABE, ACD, ACE, ADE, BCD, BCE, BDE, CD, इभी 10 हो गए, तो 5 में से 2 चीज़े select करो, तब भी number 10 है, 5 में से 3 चीज़े select करो, तब भी number 10 है, बोलो हाँ है न, दबागे like ठोक दो, clarity आ रही है कि नहीं हा रही है, तो NCR में से Ncn-R के equal होता है, यहाँ से एक चीज़ और सिखाऊँगा, इसी की modified form है कि, if Nca equal to Ncb, अगर Nca, Ncb के equal है, अगर Nca, दूसरे page पे करते हैं चलो इसको, अगर NcA, Ncb के equal है, तो उस case में यहाँ तो A, B के equal होता है, यह N की value A plus B के equal होती है, अगर NcA, Ncb के equal है, तो यहाँ तो A, B के equal होता है, यह N की value A plus B के equal होती है, ठीक है, एक्जामपल लेते हैं, कोश्चन आया एंडिगेवर में कि 18cr, यह कोश्चन पुछ चुका है, 18cr, 18cr plus 2 के equal था, find r, this was a question had been asked, तो भाई, 18cr, 18cr plus 2 के equal होती है, तो यहाँ तो R, R plus 2 के equal होगा, 0, 2 के equal होती है, not possible, यह 18 जो होगा, वो R plus R plus 2 के equal होगा, तो यहाँ से R की value आगई 8, बोलो clarity आ रही है कि नहीं हा रही है, मामलाओं परकाशे, चमन परकाशे, सूर्य परकाशे, जल्दी से बता देगे, पठाक से, देगो बेटा, आज कलना मैं बहुत free हूँ, तुम लोगों के लिए, तो मेरा बुरा plan है, अब थोड़ी सी मेनत को double कर दो, paper pass आता जा रहा है, इतनी मेनत करिए, यहां तक पोचे हैं, तो अब एंड खराब नहीं होना चाहिए, जैनवरी में सारे doubts all करने वाला हूँ, तुम लोगों अब तक मुझे doubts दिये नहीं है, set of care relation के, ऐसे नहीं चलेगा जीवन, ठीक है? मेरे बाबा एक सूर्परकाश आये से, गाओं में, ओके, इतने रखे जदा पड़ा हूँ, त्यार भी होना न, जाना भी तो है, डंच पे, पहले त्यार होना पड़ेगा, दूर जाना थोड़ा, wireless mic हमारे नसीर में नहीं, नहीं नहीं लेके आजूँगा यार, ठेकर लाओंगा यार, wireless mic लाओंगा, कुछ टाहिए लोको, जी सर, आप classes लेजी, as well as we are more active from now onwards, अभी कर देता हूँ एटा, अपलोड ना, इतना ही रखो, बस सर, शाम को, हाँ शाम को तो class है, नोबडी कें स्टॉप में, अच्छा एक बाब बताओ, कभी रात को मैं एक से तीन पढ़ाना चाहूँ, पढ़ लोगे, आजोगे, है, पढ़ लोगे ना, जैसे कईवे मुझे रात को नीन नहीं आती, तो मैं class रख दूँ तुमारी PNC की तो, कोई दिक्तर तो नहीं है, है, है ना, जूट बोल रहे, आओगे नहीं तुम, मैं फिर कभी-कभी हो सकता है, classes तुमारी एक से तीन रखो रात को, ठीक है, पूरी रात नहीं, एक से तीन, बहुत है, तीन बेज़े सो जाएंगे, आप लोग है, ओके, ट्राफिक केंश, ना, आज ट्राफिक नहीं मिलेगा, Saturday को इतना ट्राफिक नहीं होता हमारे यहापे दिल्ली में न, हाँ, बस इतना है, जैसे एक गंटे में तीन गंटे लग जाते हैं, ट्राफिक में, Saturday वाले दिन पहुने तीन गंटे लगते है, 15 मिंट का फरक रहता है, ट्राफिक कम होता है, नहीं लुगा बेटा, दुल्लब, मजाक से, हटकेसर, चार विजे से, भी, किशनेरी रैंक में मेरे टाइम, आशितोष, प्लीज, हाँ, ठीक है, आशितोष, लेकिन तेरे नाम में तो एच्छ रेपीट हो रहा है, ठीक है, ले लुगा तब भी, ठीक है, पिटा, पहले तो शाम को मिलते हैं, दस बजे जो भी क्लास लेनी है, अपन लोग लेते हैं, इमान दरी से उसके बाद देखते हैं, रात को भी रख पाएं, तो एक से तीन रख लेगें, थैंक यू सो मच, बबाई, टेक केर, जाहिन, कीप लर्निंग, बबाई